नमस्ते, इस वीडियो में हम बात करेंगे मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर गैलरी मॉड्यूल का किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे गैलरी मॉड्यूल पे क्लिक करना रहेगा। उसके बाद आपने यहाँ पे एल्बम क्रिएट करके वीडियोस वीडियोस और इमेजेस अपलोड किए हैं तो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे। उसके बाद आप न्यू एल्बम क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पे आप प्लस बटन पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे डिपार्टमेंट सिलेक्ट सिलेक्ट करना पड़ेगा। यहाँ पे आप ऑल डिपार्टमेंट के लिए एल्बम क्रिएट करना चाहते हैं तो क्रिएट कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप इंडिविजुअल डिपार्टमेंट वाइज भी एल्बम क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यहाँ पे प्राइमरी डिपार्टमेंट सिलेक्ट किया। उसके बाद यहाँ पे आप इंडिविजुअल स्टैंडर्ड के स्टैंडर्ड रिलेटेड एल्बम क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ से आप इंडिविजुअल स्टैंडर्ड भी सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऑल स्टैंडर्ड सिलेक्ट किया। उसके बाद आप individual classroom wise album create करना चाहते हैं तो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने ऑल क्लासेस जैसे सिलेक्ट किया वैसे। उसके बाद आपको यहाँ पे एल्बम का नेम देना रहेगा। मैं यहाँ पे एक एल्बम का नेम ले लेता हूँ। यहाँ पे मैंने एल्बम का नेम ले लिया। उसके बाद यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन देना, यहाँ पे आपको डिस्क्रिप्शन भी दे सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन दे रहा हूँ। यहाँ पे आपको ऐड एल्बम पे क्लिक करना रहेगा तो यहाँ पे एल्बम क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद अगर आपको इमेजेस या वीडियोस अपलोड करने हैं तो आपको प्लस बटन पे क्लिक करना रहेगा। यहाँ पे दो ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, वीडियो और इमेजेस। तो अगर आपको वीडियो अपलोड करना है तो आपको वीडियो पे क्लिक करना रहेगा। यहाँ से आप वीडियो अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको इमेजेस अपलोड करने हैं तो यहाँ से आप इमेजेस चॉइस करके आप अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पे आप मल्टीपल इमेजेस भी अपलोड कर सकते हैं। तो जैसे मैंने इमेज सिलेक्ट किया, उसके बाद यहाँ पे मैंने जैसे ही डन किया तो मेरा जो इमेज है वो अपलोड हो गया। तो इस तरीके से आप गैलरी मॉड्यूल का यूज़ कर सकते हैं। Thank you, thanks for watching my video.